अगर आप लोगों ने FSC या ICS कर लिया और आप लोग software engineering के अंदर एडमिशन लेना चाहते हैं या लेने जा रहे हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होगी। इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को कंप्लीट डिटेल दूंगा software engineering का मेरिट, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, इसके अलावा कोर्स आउटलाइन, यूनिवर्सिटीज़ जो software engineering को ऑफर करती हैं और आप लोगों के जो software engineering से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं उन सब के आंसर इस वीडियो में आप लोगों को मिलेगा। सो अगर आप लोग ये वीडियो कम्प्लीटली देखते हैं तो आप लोगों के लिए अपने फ्यूचर का डिसीजन लेना बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। So without wasting further time let's get started. अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम अब्दुलरहमान है और मैं एक IT professional हूँ। आज हम बात करते हैं BSSE के बारे में। BS software engineering जो चार साल की डिग्री है और इसको national computing accreditation council approve करती है। बहुत से लोगों का ख्याल होता है कि software engineering, जैसा कि इसके नाम के अंदर इंजीनियरिंग का वर्ड है, तो इसको पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल अप्रूव करती है। ऐसा नहीं है। IT से रिलेटेड जितनी भी डिग्रीज़ हैं इन सबको एनसेक अप्रूव करती है। एनसेक HEC का एक सब इदारा है। अगर हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की software engineering के, तो मिनिमम मार्क्स जो एडमिशन के लिए चाहिए होते हैं वो 50% होते हैं। और अगर मेरिट की बात करें तो अगर आप लोगों के मार्क्स 65% से लेके 85% के दरमियान है तो आप लोगों का एडमिशन गवर्नमेंट और सेमी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ में हो सकता है। अगर हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो ऐसे तमाम स्टूडेंट्स जिन्होंने ICS किया होता है, FSC प्री इंजीनियरिंग की होती है या FSC प्री मेडिकल की होती है, ऐसे तमाम स्टूडेंट्स software engineering के अंदर एडमिशन ले सकते हैं। लेकिन FSC प्री मेडिकल के स्टूडेंट्स के लिए एक छोटी सी रिक्वायरमेंट होती है कि उन्हें डिग्री के फर्स्ट ईयर के अंदर एडिशनल मैथ के दो सब्जेक्ट्स पास करना ज़रूरी हैं। अगर हम बात करते हैं कोर्स आउटलाइन की, तो मैं आप लोगों को यहाँ पे क्लियरली बता देता हूँ कि जो software engineering की डिग्री है वो 80% तक सिमिलर है BS computer science से। जो थोड़ा सा डिफरेंस आता है वो आप लोगों के लास्ट सेमेस्टर्स के अंदर आता है। आप लोगों के जो सब्जेक्ट्स हैं वो फोर्थ और फिफ्थ सेमेस्टर तक सेम होते हैं, वही आप लोगों के कैलकुलस वन, कैलकुलस टू, इसके अलावा लीनियर अलजेब्रा, डिफरेंशियल इक्वेशंस, ये मैथमेटिक्स के सब्जेक्ट्स आप लोगों के सेम होंगे, प्रोबेबिलिटी और इसके बाद जो प्रोग्रामिंग आप लोगों को पढ़ेंगे वो भी आप लोग सेम पढ़ेंगे। फ़र्क कहाँ पे आता है, वो ये आता है कि आप लोग software engineering के अंदर सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट इंजीनियरिंग पढ़ेंगे, Computer Science के अंदर आप लोग डेटाबेसेस पढ़ेंगे, इसके अलावा आप लोग फिर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट software engineering के अंदर पढ़ेंगे और उधर आप लोग ऑपरेटिंग सिस्टम और ऑटोमेटा थ्योरी पढ़ेंगे Computer Science के अंदर। इसके अलावा फिर आप लोग लास्ट सेमेस्टर के अंदर क्वालिटी सॉफ्टवेयर क्वालिटी इंश्योरेंस या सॉफ्टवेयर टेस्टिंग वगैरह पढ़ते हैं। Computer Science की डिग्री के अंदर आप लोग नेटवर्किंग और डिस्ट्रीब्यूटिव डेटाबेसेस, कंप्यूटर ग्राफिक्स, ये सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं। सो ये जो मेजर डिफरेंस है वो मैंने आप लोगों को बता दिया है। इसके अलावा बाकी मैथमेटिक्स के सब्जेक्ट सेम होंगे और जितने भी आप लोग सब्जेक्ट्स पढ़ेंगे वो ऑलमोस्ट सेम होंगे। प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस भी आप लोग ऑलमोस्ट सेम पढ़ेंगे। अब हम बात करते हैं कैरियर अपॉर्चुनिटीज़ की। सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स का बहुत ही मेजर रोल होता है आईटी इंडस्ट्री के अंदर। अगर हम सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की बात करते हैं तो सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट से लेके सॉफ्टवेयर की प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, सॉफ्टवेयर की टेस्टिंग और सॉफ्टवेयर की जो क्वालिटी इंश्योरेंस के जितने भी मराहिल हैं वो सारे के सारे जो हैं वो सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स हैंडल कर रहे होते हैं। और जो मैंने आप लोगों को कोर्स आउटलाइन में भी यही बताया था कि जो डिफरेंस आता है वो यही आता है कि आप लोग जो रिक्वायरमेंट, जब क्लाइंट किसी भी सॉफ्टवेयर हाउस में आता है, किसी भी कंपनी के पास आता है, उसकी क्या रिक्वायरमेंट होती है, वहाँ से सॉफ्टवेयर इंजीनियर का रोल स्टार्ट होता है, ठीक है। और उसके बाद फिर जो जब प्रोजेक्ट स्टार्ट हो जाता है और उस प्रोजेक्ट को जो हैंडल कर रहा होता है, जो उसको सुपरविजन कर रहा होता है, वो भी सॉफ्टवेयर इंजीनियर होता है, ठीक है। इसके बाद सॉफ्टवेयर की जो टेस्टिंग होती है, क्वालिटी इंश्योरेंस के मराहिल होते हैं, वो भी सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैंडल कर रहे होते हैं। तो अगर आप लोगों का इंटरेस्ट ये प्रोजेक्ट मैनेजमेंट वाली साइड के ऊपर है या क्वालिटी इंश्योरेंस वाली साइड के ऊपर है तो ये डिग्री बिल्कुल आप लोगों के लिए है और आप लोग इस डिग्री के अंदर एडमिशन ले सकते हैं। और अगर आप लोग सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की फील्ड में जाना चाहते हैं, प्रोग्रामिंग की साइड पे जाना चाहते हैं, तो फिर Computer Science की डिग्री आप लोग कर सकते हैं। बहुत से स्टूडेंट्स की तरफ से क्वेश्चन आता है कि सर कौन सी डिग्री बेहतर है और किस डिग्री का स्कोप ज़्यादा है। तो मैंने आप लोगों को बता दिया है कि आप लोगों ने अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग फ़ैसला करना है कि आपका इंटरेस्ट कहाँ पे है। अगर हम बात करते हैं स्कोप की तो Computer Science का भी बहुत ज़्यादा स्कोप है और software engineering का भी स्कोप है। लेकिन मैं आप लोगों को यहाँ पे एक बात बता दूँ कि इन दोनों डिग्रीज़, Computer Science हो या software engineering हो, इनमें कंपटीशन और सैचुरेशन काफ़ी ज़्यादा है। अगर एक जॉब पोस्ट आती है तो उसके ऊपर अप्लाई करने वाले हज़ारों होते हैं। लेकिन यहाँ पे एक जो बात नोट करने वाली है वो ये है कि बहुत से लोगों के पास ये डिग्रीज़ तो हैं लेकिन उनके पास स्किल्स नहीं हैं। और एक और चीज़ मैंने जो ऑब्ज़र्व की है इंडस्ट्री के अंदर रह के, वो ये है कि हमारी जो एकेडेमिया है और हमारी जो इंडस्ट्री है उसके दरमियान बहुत ज़्यादा गैप है। हम लोग जो अपने स्टूडेंट्स को सिखा रहे होते हैं यूनिवर्सिटीज़ के अंदर वो बहुत बेसिक्स होता है और जो इंडस्ट्री के अंदर काम हो रहा है वो बहुत ज़्यादा हाई लेवल काम हो रहा होता है। तो जब स्टूडेंट यूनिवर्सिटी से पास आउट होकर इंडस्ट्री के अंदर आता है तो उसको तो बिल्कुल बेसिक काम आता है, उसको तो फिर बहुत ज़्यादा मतलब कोर्सेज़ करने पड़ते हैं, इंटर्नशिप्स करनी पड़ती हैं और उसके बाद जाके उसको किसी अच्छी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जॉब्स मिलती हैं। तो मेरी तमाम जितने भी मुझे स्टूडेंट्स देख रहे हैं, मैं हमेशा अपनी तमाम वीडियोस के अंदर एक ही बात करता हूँ कि आप लोगों ने जो एचईसी की कोर्स आउटलाइन है उसके अलावा भी बहुत से स्किल्स के ऊपर काम करना है और ख़ुद से बहुत सी चीज़ें लर्न करनी है और आप लोग यूट्यूब से लर्न कर सकते हैं। इसके अलावा यूडेमी है, कोर्सेरा है और बहुत सी वेबसाइट्स हैं इस तरह की जहाँ से आप लोग डिफरेंट कोर्सेज़ कर सकते हैं, डिफरेंट स्किल्स को सीख सकते हैं। और अगर आप लोग एचईसी की कोर्स आउटलाइन पे रहेंगे तो फिर आप लोगों को बहुत सी डिफ़िकल्टीज़ फेस करनी पड़ेंगी, बहुत सी इंटर्नशिप्स करनी पड़ेंगी, इसके अलावा आप लोगों को कोर्सेज़ करने पड़ेंगे, उसके बाद जाके आप लोग कोई अच्छी जॉब हासिल कर सकते हैं। अगर आप लोगों को स्किल्स आती हैं, आप लोगों को काम आता है, आप लोगों को फ़ौरन से जॉब मिल जाएगी। वो पाकिस्तान में भी, पाकिस्तान से बाहर भी और यूरोप के अंदर भी, पाकिस्तान में भी रह के आप बहुत अच्छा अर्न कर सकते हैं। आप लोग ऑनलाइन बहुत अच्छा अर्न कर सकते हैं। तो इस लिहाज से ये फील्ड्स बहुत ज़बरदस्त हैं। अब हम बात करते हैं कि पाकिस्तान में वो टॉप यूनिवर्सिटीज़ कौन सी हैं जो software engineering को ऑफ़र कर रही हैं। आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर भी यूनिवर्सिटीज़ आ रही हैं जो कि software engineering को ऑफ़र कर रही हैं। इनके अलावा भी बहुत सी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो कि software engineering की डिग्री को ऑफ़र करती हैं। इस्लामिक यूनिवर्सिटी, एयर यूनिवर्सिटी है, NUML है, कॉमसेट है, फास्ट है, तो आप लोग देख सकते हैं। इसके अलावा और बहुत सी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो कि software engineering को ऑफ़र कर रही हैं। I hope आप लोगों की कन्फ्यूजन दूर होगी होगी। अगर आप लोगों का कोई भी क्वेश्चन है तो आप लोग इस वीडियो के कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं। अल्लाह ताला हम सबको दोनों जहानों की कामयाबियाँ अता करे। इसी दुआ के साथ अल्लाह हाफिज़।